सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Swara Unacademy Classes पर। यहाँ पर हम बात करेंगे UP GNM ANM admission form की। GNM पे हम पहले वीडियो बना चुके हैं और अब ये वीडियो ANM पर है। ANM का फॉर्म कैसे भरेंगे स्टेप बाय स्टेप आप यहाँ पर देख सकते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो आइए चलते हैं इसकी Official Website. देखिए ये इसकी Official Website है और यहाँ जब आप आते हैं तो इसकी लास्ट डेट आप यहाँ से देख सकते हैं। GNM पे हमने पहले वीडियो बनाया, आप जाके प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर लास्ट डेट की बात ये जो है वो 31 जुलाई है। इसके पहले आप फॉर्म भर दीजिए। ये मेरिट बेस पर है, यहाँ पर सिलेक्शन जो आपका मेरिट पर होना है, यहाँ से आपको GNM select कर लेना है। यहाँ GNM select करेंगे, आगे प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने पर देखिए यहाँ पर सारी गाइडलाइन और सारी चीज़ें यहाँ पर प्रोवाइड कराई गई हैं। यहाँ पर देखिए प्रेस विज्ञप्ति दी गई है जो आपने कुछ दिन पहले देखी थी, जो आई थी उसके बारे में यहाँ पर डिटेल्ड में चीज़ें प्रोवाइड कराई गई। जनरल गाइडलाइन है, टेक्निकल गाइडलाइन है, तो इन सभी चीज़ों को आप यहाँ रजिस्ट्रेशन फॉर्मेट है, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर डिटेल में दिया गया है। और यहाँ पर फीस ऑनलाइन जमा करने के इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। ये देखिए पीडीएफ डाउनलोड हो गई, इससे आप यहाँ से देख सकते हैं। ये अमर उजाला में पिक निकली हुई, यही यहाँ पर इन्होंने अपलोड की। हाई स्कूल यानी इंटरमीडिएट आपका होना चाहिए और उसके बाद यहाँ दो सौ रुपये आपको आवेदन शुल्क यहाँ पर देनी है। आप देख सकते हैं दो सौ रुपये आवेदन शुल्क देनी है। ये दो सौ रुपये का फॉर्म है। नीचे आ जाइए, चयन सूची में आप देख सकते हैं कि ये हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की मेरिट को जोड़कर ही बनाया जाएगा। ये वेबसाइट दी गई है जिस पर हम लोग फॉर्म भरने जा रहे हैं कि यहाँ से आप फॉर्म भरेंगे। इस जगह पर नोटिफिकेशन लिंक दिया गया है, ये इसे क्लिक करेंगे। जब आपको यहाँ पर जो है इकतीस सात दो हज़ार तेईस लिखा हुआ, क्लिक here पर लिखा है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, कंप्लीट करना है, कंप्लीट your application. तो जब एक स्टेप भर लेंगे तो आप यहाँ से कर पाएंगे, चालान नीचे से, और यहाँ प्रायोरिटी जो है प्रिपेयर प्रायोरिटी लिस्ट जो है प्रशिक्षण की वो यहाँ से तय करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ से सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करते हैं। रजिस्ट्रेशन के लिए कुछ निर्देश दिए गए हैं कि आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर और ये चीज़ भरनी है। तो हमने यहाँ पर जैसे भर दिया, फिर अब उसके बाद मोबाइल नंबर भरते हैं। जैसे हमने भरा, यहाँ पर ओटीपी हमारे सामने आ गया। अब यहाँ पर ओटीपी हम भर देते हैं सत्तासी बासठ चौंसठ चौवन, ये यहाँ पर है सत्तासी बासठ चौवन, ये हमने भर दिया। और इसके बाद जो है यहाँ पर देख सकते हैं ये सबमिट कर देना है। यहाँ से सबमिट किया तो देखिए यहाँ पर डिटेल्ड में आपका आ गया कि आपका जो है एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड सारी चीज़ें यहाँ पर प्रोवाइड करा दी गई हैं। तो अब हम करेंगे क्या, यहाँ से हम जाएंगे लॉगिन पर। देखिए ये लॉगिन का ऑप्शन दिया गया है, यहीं से सीधा लॉगिन पर चले जाएंगे।
कि ये लॉगिन पर हम आ गए और यहाँ से हमें रजिस्ट्रेशन नंबर इसका फिलअप कर देना है। देखिए हम फिलअप करते हैं, सारी चीज़ें भर दी। अब यहाँ से हम लॉगिन कर लेते हैं। देखिए ये फॉर्म जैसे ही हम आगे करेंगे तो यहाँ पर डिटेल में चार स्टेप्स में फॉर्म है, आप देख सकते हैं। पेमेंट डिटेल आखिरी में देना है आपको, फिर उसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड करने, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं ये हम आपको बताते हैं यहाँ पर। और यहाँ पार्ट एजुकेशन भरना है, सेम फॉर्म लगभग है। यहाँ पर आप देखिए अप्लाइड फॉर GNM के लिए आपने किया है, ये रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर है। यहाँ नीचे आपको डिटेल्ड में भरना है। तो यहाँ पर आप यूपी से हैं तो यस करिए, नहीं है तो नो करिए। यहाँ पर कैटेगरी अपनी आप चुन लीजिए, जो कैटेगरी आपकी है वो कैटेगरी चुनिए। फादर्स नेम आप भर दीजिए, जो आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट पर है वही आप यहाँ पर आपको भरना है। ये सारी चीज़ें आप भरते हुए देखिए, चलिए यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ जो है भरना है। डेट ऑफ बर्थ जो आपको सेलेक्ट करनी है वो सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर सन आपको नीचे आइए सत, तो यहाँ पर आप देखिए हमने यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट की, एक डेट ऑफ बर्थ हमने सेलेक्ट कर ली। फिर उसके बाद नेशनलिटी आपको चुननी है तो इंडियन है आप। यहाँ पर अगर हैंडीकैप्ड है तो यस करिए, नहीं तो नो करिए। फिर उसके बाद सेलेक्ट मैरिड स्टेटस, तो यहाँ पर आप अनमैरिड हैं तो अनमैरिड करिए। फिर मोबाइल नंबर और जीवन साथी नीचे आएंगे कि अगर आप ANM हैं तो और पाँच साल का आपके पास सर्टिफिकेट है तो यस करिए, नहीं तो आपको नो करना पड़ेगा। अगर आप यस करेंगे तो डिटेल्ड में आपको चीज़ें देनी पड़ेंगी आगे, और यहाँ पर नो कर देंगे तो ये फिर बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर भरना है। तो यहाँ पर हमने बैंक अकाउंट नंबर जो है भरेंगे। देखिए यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर हम भर देते हैं। फिर उसके बाद बैंक नेम और बाकी डिटेल। फिर अकाउंट नंबर भरने के बाद आपको यहाँ पर एड्रेस भरना है, राज्य सेलेक्ट करना है जिस राज्य से आप हैं। तो हमने ये सारी चीज़ें यहाँ पर सेलेक्ट कर ली, आगरा लिख दिया। जैसे आप जिस शहर से हैं वो आप लिखिए और जो भी डिटेल आपकी है वो भरिए। यहाँ पर आप देखिए हमने डिटेल को भर दिया। अब अगर सेम आपका परमानेंट एड्रेस और बाकी चीज़ें सेम है तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, सारी डिटेल्स वहीं पर भर जाएगी। फिर आपको यहाँ पर नेक्स्ट करना है। यहाँ तो ये सारी चीज़ें जो हैं सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया पार्ट वन। देखिए, और हम नेक्स्ट पार्ट पर पहुँच गए जहाँ पर आपको एजुकेशन डिटेल भरनी है। तो हमने बोर्ड सेलेक्ट किया, पासिंग ईयर सेलेक्ट की, जिस साल में हमने पास किया 21 में रोल नंबर आपको यहाँ से भर देना है। तो ये रोल नंबर हमने भर दिया। हाई स्कूल की मार्कशीट्स देखकर सर्टिफिकेट नंबर उसी कॉर्नर पर पड़ा हुआ है, वो आप भर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हम जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं फिर उसके बाद मार्कशीट सीरियल नंबर साइड में ही दिया होता है, उसे आप, आप भर सकते हैं, भर दीजिए जो भी है। फिर यहाँ पर परसेंटेज में है, किसमें है, ये आपको देखना है। सीजीपीए में है, जिसमें है उसे लीजिए। मार्क्स, टोटल मार्क्स भरिए। जैसे यूपी बोर्ड में आपका जो मार्क्स होता है वो होता है 600 टोटल मार्क्स होता है। और यहाँ जो आपके मार्क्स होते हैं जितने आपने पाए हैं वो आपको यहाँ पर भर देने हैं। यहाँ पर जैसे हमने भरा, फिर उसके बाद इंटरमीडिएट की डिटेल भरनी है, जिस बोर्ड से आप हैं वो आपको भरना है। आपका जैसे 2023 में ही पास आउट किए हैं तो वो भी आप यहाँ पर अब भर सकते हैं। तो ये चीज़ें, फिर उसके बाद सीरियल नंबर यहाँ भरना है। देखिए एक एक डिटेल आपको आसानी से अब भर देनी है मार्कशीट से देखकर। उसके बाद ही, और मैच ज़रूर कर लें भरने के बाद, नहीं तो दिक्कत होगी क्योंकि चेंजेस करने के ऑप्शंस इसमें नहीं दिए गए हैं। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर 500 का आपका टोटल होगा। यहाँ पर जितने आप मार्क्स पाए हैं वो आप भर दीजिए, ये कैलकुलेट कर लेगा। फिर यहाँ पर एक फ़ोटो अपलोड करनी है, आप जाइए गैलरी से फ़ोटो उठा लीजिए। आपके मोबाइल से ही गैलरी में जाना है और वहाँ से फ़ोटो को उठा लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर फ़ोटो उठाएंगे आसानी से आप देखिए हमने एक फ़ोटो उठाई यहाँ से और नेक्स्ट कर दिया। देखिए सक्सेसफुल हो गया सेकंड पार्ट भी इस तरीके से। अब देखिए अपलोड डॉक्यूमेंट्स, तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं। हाई स्कूल की मार्कशीट सब पीडीएफ के फॉर्म में करना है। तो एक एक चीज़ आप यहाँ से सेलेक्ट करिए और यहाँ से देखिए जैसे हमने यहाँ पर अपलोड करने की कोशिश की तो देखिए ये हमें एक एक चीज़ यहाँ से लेनी है और सब जो है लेनी है आपको 300 के बी से कम की। तो यहाँ पर आप हम एक एक चीज़ जो है अपलोड करते चले जाएंगे जितनी भी मिली है हमें। देखिए तो हमने यहाँ टेंथ की मार्कशीट और टेंथ का सर्टिफिकेट, ये दोनों एक बार करेंगे, सेम होते हैं तो आप ये सेम करेंगे यहाँ, क्योंकि आप में एक ही है तो उसे पीडीएफ फॉर्म में बना लें और डाउनलोड अपलोड कर दें। फिर यहाँ पर आप देखेंगे आधार और उसके बाद यहाँ पर नो कर देंगे। अगर आप एक्स आर्मी हैं तो यस करिए तो करना पड़ेगा, नो करेंगे तो आपको नहीं करना पड़ेगा। यहाँ करेक्टर सर्टिफिकेट भी आपको अपलोड करना है बनवा कर। तो ये चीज़ें आप देख लें, आ, सारी चीज़ें आपके पास हो जाती हैं कि नहीं हो जाती हैं। फिर यहाँ से आपको क्या करना है, नेक्स्ट कर देना है। इस तरीके से तीसरा पार्ट भी सक्सेसफुली अपलोड हो जाता है। फिर आपको करना क्या है, आप अगले वाले पे आए, एप्लीकेशन रिव्यू आपके सामने हो गया, पूरा फॉर्म खुल जाएगा। देखिए नीचे तक हमने सारी डिटेल्स को फिलअप किया है, सब डॉक्यूमेंट्स अपलोडेड हैं यहाँ पर। और अब आपको यहाँ पर आगे कर कर फाइनल सबमिशन के लिए जाना है पेमेंट करने के लिए। तो यहाँ से एडिट करना चाहें तो एडिट कर सकते हैं और फिर उसके बाद आप यहाँ से फाइनल के लिए जाएंगे और वहाँ पर फिर आप चेंजेस कोई नहीं कर पाएंगे। और फिर आपको क्या करना है, वहाँ पर देखिए सारे पेमेंट हो गए। अब यहाँ से ऑनलाइन पेमेंट आपको दो सौ रुपये देना है। तो ये स्टेप बाय स्टेप आप सारे फॉर्म को फिलअप कर पाए।
देख पाए कितनी फ़ीस है। तो इस तरीके से आपको पूरा का पूरा फॉर्म फिलअप कर लेना है, चाहे वो ANM का हो या GNM का हो, सभी का फॉर्म भरने का तरीका सेम है। यहाँ से अब जब आप टिक करेंगे तो आपको आगे ये ले जाएगा। देखिए इस तरीके से मूव करता हुआ आपको पेमेंट के मोड पर ले जाएगा। यहाँ पर आप चाहे जिस कार्ड से दें, चाहे आप यूपीआई से दें, जिससे आप चाहें तो कार्ड से देना चाहते हैं तो कार्ड की डिटेल भरनी होगी और आगे प्रोसीड कर देना होगा। सारे मेथड्स दिए गए हैं, जिस मेथड का आप अप्लाई करना चाहें उस मेथड को अप्लाई कर सकते हैं और फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली अपडेट तक। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, दोस्तों को भी शेयर करिए, आसानी से फॉर्म को भरिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।